नमस्कार किसान भाइयों, आज हम पढ़ने वाले zoological classification and diagrammatic representation of body parts of the poultry birds. जब हम जूलॉजिकल क्लासिफिकेशन देखते हैं तो जो किंगडम होता है बर्ड्स का वो होता है एनिमेलिया, और जो फाइलम होता है वो होता है कॉर्डाटा, जो सब फाइलम होता है वो होता है वर्टिब्रेटा, और जो Poultry का क्लास होता है वो आता है एविस क्लास में। सब क्लास जो है वो नियोर्निथ है, और जो ऑर्डर होता है वो जो पानी वाली बर्ड्स होती है उनका ऑर्डर है अंसारी फॉर्म, जिसको एक्वेटिक बर्ड उस अंसारी फॉर्म में आता है। और दूसरा जो ऑर्डर होता है वो गैला फॉर्म होता है, जिसमें bird with short wings, legs, toes, जिनके पैर, पैर छोटे होते हैं, टोज छोटे होते हैं, उसके जो बर्ड स्क्रैचिंग और रनिंग के लिए आते हैं वो सारा गैला फॉर्म में आता है। उसके बाद जो फैमिली आती है वो जो पानी वाले बर्ड्स है उनकी फैमिली एनाटिडे है, और जो टर्की है, टर्की की जो फैमिली आती है वो मेलाग्रिडे है, और कॉट और जो जापानीज क्वेल है और जो चिकन है उनकी जो फैमिली है वो फैसेनिडी है। उसके बाद जीनस, जो टर्की है उसका जीनस है मेलाग्रिडिस, और जो क्वेल है उसका जीनस है कॉटरनिक्स। चिकन का जो जीनस है वो है गैलस, और डक का जीनस है एनस, और गूस का जीनस है एंसर। उसके बाद जो स्पेसीज होता है वो स्पेसीज है गैलोपाओ टर्की की, और जापानीज क्वेल की जो स्पेसीज है वो है जापोनिका, और चिकन की जो स्पेसीज है वो डोमेस्टिकस, डक की जो स्पेसीज है प्लेटरिंकस है, और गूस की स्पेसीज भी आंसर है। और जब साइंटिफिक नेम देखेंगे हम टर्की का तो उसको साइंटिफिक नेम आएगा मेलाग्रिस गैलोपोआ। ये जो साइंटिफिक नेम बनता है ये जीनस और स्पेसीज दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। जैसे मेलाग्रिस देखिए ऊपर ऊपर हम देखेंगे जीनस है मेलाग्रिस और स्पेसीज है गैलोपोआ, तो साइंटिफिक नेम बन गया Meleagris gallopavo. Same Japanese quail में कॉटर्निक्स कॉटर्निक जापोनिका, चिकन में गैलस डोमेस्टिकस, then duck में एनस प्लेटरिंकस, और जो गूज आता है उसका आंसर आंसर। और कॉमन नेम हमें पता ही है turkey, quail, chicken, duck and goose. उसके बाद हम पढ़ते हैं क्रोमोसोम नंबर। क्रोमोसोम नंबर पता होने हमें बहुत जरूरी है, क्योंकि क्रोमोसोम नंबर अगर पता है तो जो आगे हम काम कर सकते हैं, मेटिंग किसका, किसकी मेटिंग किसके साथ कर सकते हैं, वो जो डिटेल रिसर्च है वो कर सकते हैं Scientist, इसीलिए क्रोमोसोम नंबर बहुत जरूरी है।
होता है। तो टर्की का जो क्रोमोसोम नंबर है वो है 82, जापानीज क्वेल का क्रोमोसोम नंबर है 78, चिकन का जो क्रोमोसोम नंबर है वो भी 78 है और डक और गूस का जो क्रोमोसोम नंबर है वो 80 है। तो क्रोमोसोम नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्रोमोसोम नंबर पता होना चाहिए हमें हमारे बर्ड्स का। तो जब एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स देखते हैं हम तो हमें पता ही, हम जब मुर्गा देखते हैं तो हमें मुर्गे में क्या दिखता है, मुर्गा मुर्गे में एक होता है, एक उसके सर के ऊपर हेड रीजन में कोम होता है, कोम के ऊपर पॉइंट्स होते हैं, blade of comb, base of the comb होता है, उसमें बर्ड में बीक प्रेजेंट होती है, जो टीथ होते हैं वो बर्ड में नहीं होते हैं। गलती से भी कोई भी ये नहीं बोलना कि मुर्गे में दांत होते, दांत नहीं होते। उसके बाद आईज होते हैं, ईयर होते हैं और ईयर लोब होते हैं। ईयर लोब जो मुर्गे मुर्गा मुर्गी होते हैं उसमें ईयर लोब होते हैं और ईयर लोब के कलर से हमें पता चल जाता है कि मुर्गा मुर्गी कौन से कलर का अंडा देना है। अगर मुर्गी का ईयर लोब सफेद कलर का है तो वो अंडा सफेद देगी, अगर ईयर लोब अगर रेड है तो वो ब्राउन कलर का अंडा देगी। उसके बाद वैटल, जो माउथ के नीचे जो वैटल होता है जो गर्मी में राहत दिलाता है वो वैटल, फिर उसके नॉस्ट्रिल। और डक में जब देखेंगे तो बीक के जगह बील होता है, जैसे हमारे मुर्गे में बीक बीक होती है बी ई ए के, वैसे डक में बील होती है, आईज होता है, ईयर होता है, नॉस्ट्रिल होती है। लेकिन जो बाकी पार्ट्स है जैसे कोम हो गया, ये बाकी सारे वैटल्स हो गया, ये डक में एब्सेंट होता है। उसके बाद टर्की, टर्की में जो मेन जो पार्ट्स दिखते हैं जो बाकी बर्ड्स में नहीं होती वो होगी स्नूड। स्नूड जो दो आंखों के बीच में एक प्रोट्यूबरेंस करके एक स्ट्रक्चर होता है उसको स्नूड बोलते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि ये चूजा ये वन वो डे ओल्ड में भी होता है, लेकिन डे ओल्ड में थोड़ा छोटा होता है, आगे आगे जाके वो बहुत बड़ा होता है। तो स्नूड से पता चल जाता है कि ये मुर्गी का बच्चा है या टर्की का। उसके बाद नेक रीजन में दिखता है मुर्गे में हैकल और डक में फीदर होता है, लेकिन जो टर्की है उसमें करंकल नाम का स्ट्रक्चर होता है, ये रेडी स्ट्रक्चर होता है। और करंकल अगर करंकल ये खासियत है टर्की बर्ड की, उससे हमें पता चल जाता है ये टर्की है। उसके बाद primary secondary feathers, axial feather, flap ये भी दिखता है मुर्गे में। और लगभग सारी चीजें कॉमन ही होती है, लेकिन जो विंग जो चिकन होता है, उसमें टोज क्लियर होते हैं मतलब फोर टोज दिखेंगे हमें चिकन में, और जो डक है उसमें वेब प्रेजेंट होती है मतलब जो टोज होते हैं वो एक दूसरे से जुड़े होते हैं एक वेब से, ताकि जो बर्ड्स है, डक है, उसको स्विमिंग में फ़ायदा हो। बाकी मेल जो मुर्गा होता है, मुर्गे में स्पर प्रेजेंट होता है, स्पर एक जैसे चार टोज है, फोर टोज, फोर टोज के अलावा एक स्ट्रक्चर होता है, एक साइड में स्ट्रक्चर निकलता है, जैसे वो भी टोज जैसे होता है लेकिन हवा में रहता है वो, तो उसको स्पर बोलेंगे, जो कि मेल में डोमिनेंट होता है और फीमेल में रेसेसिव स्टेज में होता है, ऐसे बोल सकते हैं हम। मेल में बहुत बड़ा दिखता है, जैसे वो जैसे फाइट में बर्ड को काम आता है। तो मेल और फीमेल का क्या डिफरेंस होता है, कैसे मुर्गा और मुर्गी पहचानते हैं? तो मुर्गे में जो मुर्गा होता है उसमें स्पर बड़ा होता है, कोम बड़ा होगा, वैटल बड़ा होता है, इवन की जो बॉडी होती है वो 25% बड़ी होती है एज कंपेयर टू फीमेल। और मेल में जो टेल फीदर होते हैं वो सिकल शेप फीदर होते हैं और फीमेल में वो स्ट्रेट फीदर होते हैं। और एक बॉडी अगर फीदर्स अगर देखेंगे तो जो मेल होता है उसमें पॉइंटेड स्ट्रक्चर, लॉन्ग और पॉइंटेड स्ट्रक्चर फीदर होते हैं, और जो फीमेल होती है उसमें ब्लंट शेप फीदर होते हैं, मतलब जो एंड होगा वो ब्लंट होगा, इतना शार्प नहीं होगा, ब्लंट एंड होता है। तो ये मेन खासियत होता है और खासियत होती है। और भी जैसे नेक के ऊपर जो फीदर होते हैं वो मेल में थोड़े अलग से दिखते हैं, इसलिए हमें आगे जाके देखते हैं हम। ये Body पार्ट्स है, जैसे सर के ऊपर देखो यहाँ पे ये जो ये सिंगल कोम है, कोम भी अलग अलग टाइप के होते हैं, single comb, rose comb, pea comb, walnut comb, feathered comb. तो कोम की भी एक बड़ी स्टोरी है। अगर सिंगल कोम अगर सिंगल कोम के साथ क्रॉस करते हैं तो सिंगल नेक्स्ट जनरेशन में सिंगल कोम निकलता है। सिंगल कोम अगर रोज कोम के साथ अगर क्रॉस करते हैं तो नेक्स्ट जनरेशन में रोज कोम निकलता है। सिंगल कोम अगर पी कोम के साथ क्रॉस करते हैं तो नेक्स्ट जनरेशन में पी कोम निकलता है। लेकिन क्यों? क्योंकि जो सिंगल कोम है वो रेसेसिव स्टेज में होता है, रेसेसिव जीन है, और जो पी और रोज कोम होता है वो डोमिनेंट जीन है। लेकिन जिस बर्ड में पी कोम, एक बर्ड में अगर पी कोम है और दूसरे बर्ड में अगर रोज कोम है और दोनों का अगर क्रॉस कर दिया तो नेक्स्ट जनरेशन में कौन सा कोम निकलेगा? तो उसका आंसर है वॉलनट कोम। तो क्योंकि क्योंकि दोनों कोम नहीं आते, एक तीसरा कोम पैदा हो जाता है, उसको बोलते हैं वॉलनट कोम। तो ये कोम बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है इसमें। ये सिंगल कोम है, सिंगल कोम हमें पता चल जाता है ये इसमें ऐसे स्ट्राइशंस होते हैं।
और ये जो है, ये आँखों के नीचे ईयर लोब ईयर लोब होता है, जो ईयर है, ईयर के जस्ट नीचे ईयर लोब होता है। इसके कलर से पता चल जाता है हमें कि मुर्गा मुर्गी जो भी मुर्गी है वो कौन से कलर का अंडा देगी। अगर ये सफेद है तो सफेद कलर का अंडा के देगी, अगर ये ब्राउन है तो ये, या अगर रेड है तो ये ब्राउन कलर का अंडा देगी। उसके बाद बीक, ये वैटल होता है माउथ भी जस्ट बीक के नीचे, ये समर में जैसे पानी में डुबा के वगैरह ये हीट डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। उसके बाद ये जो सिकल शेप फीदर है, ये मुर्गा है, ऐसे पता चल रहा है हमें, क्योंकि ये जो फंक है, ये देखिए इसके फीदर, ये पॉइंट स्ट्रक्चर नीचे, और ये करली सिकल शेप है, मतलब ये करली इस इधर जो ये कुछ कुछ ही होते हैं, पूरे नहीं होते, जस्ट कुछ होते हैं जिससे हमें पता चल जाता है कि ये मुर्गा है। उसके बाद ये देखिए ये फोर टोज है, और फोर टोज के ये जो स्पर है, ये ये एक और एक, ये दो दो हर पैर में एक एक टोज होगा, ये होगा स्पर होगा। ये स्पर से भी पता चल जाता है कि जो मुर्गा है वो कितना डोमिनेंट डोमिनेंट नेचर का है। और ये जो नेक है, नेक पे हैकल फीदर्स हमें दिख रहे हैं, तो इससे पता चल जाता है। उसके बाद जब हम नॉर्मल ऐसे जो फोटो देखते हैं तो देखिए ये रेड वाला जो है ये इधर भी सिंगल कोम है, और ये देखिए इसका जो ईयर लोब है ये रेड कलर का है। इसका मतलब इसकी जो अगर ये फीमेल, इसकी जो फीमेल होगी ये अंडा ब्राउन कलर का। देखिए ये देसी मुर्गा है, इससे भी हमें पता चल जाता है ये कौन से मतलब किस देसी मुर्गा है या नहीं। अगर ये ब्राउन, लेकिन एग्जैक्ट नहीं बोल सकते क्योंकि जो बाकी जो अमेरिकन क्लास है, एशियाटिक क्लास है और इंग्लिश क्लास है, उनका भी ईयर लोब रेड कलर का होता है। सिर्फ जो मेडिटेरेनियन क्लास है उनका ईयर लोब वाइट कलर का होता है। तो उसके बाद ये हम देख रहे, देख सकते हैं कि ये जो फीदर है इसके देखो पॉइंटेड स्ट्रक्चर है, आखिर में लॉन्ग और पॉइंटेड स्ट्रक्चर है और करली फीदर्स हैं। और ये ये देखिए यहाँ पे जो स्पर है ये देखिए बहुत डॉम, बहुत ही लॉन्ग बड़ा है ये स्पर, तो इससे पता चल जाता है हमें कि मेल है। उसके बाद फीमेल, फीमेल में जो देखिए ये जो पंख है, ये जो फीदर है इसके जो ब्लंट शेप दिख रहे हैं वो स्ट्रेट है, ये ब्लंट, इससे पता चल जाता है ये फीमेल है। और इसमें देखिए ये जो स्पर है ये रेसेसिव कंडीशन में ये डेवलप नहीं हुआ है, तो और बॉडी स्ट्रक्चर से भी हमें पता चल जाता है कि ये मेल है। और इसका जो कोम और वेटल्स है ये उतना डेवलप नहीं होता है, इससे ये फीमेल है। ये देखिए यहाँ पे हमने ओरिजिनल स्ट्रक्चर अब देखते हैं तो कोम भी इसका छोटा सा है, वेटल भी छोटा है। और ये जो फीदर देखो ये ब्लंट शेप है, feathers maximum feather blunt shape आती है, मतलब स्ट्रेट और ब्लंट शेप आएगी। और यहाँ पे कोई स्पर नहीं दिख रहा है, इसका मतलब ये फीमेल है। ये चूजा।
डक में देखो, डक में इंपॉर्टेंट ये है कि ये बिल, बीक के जगह बिल प्रेजेंट होती है और जो वेब होता है फुट में वेब प्रेजेंट होती है, मतलब ये जो लेग टोज होती है, जो टोज होती है एक दूसरे से जुड़ी होती है वेब से, ये इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है डक में जो। और और देखिए इसको डक का मेल कैसे पहचानते हैं। एक तो हमें यहाँ पे जो टेल फीदर्स है, ये देखो ये टर करली है, दो तीन फीदर होते हैं, ज्यादा नहीं होते। तो ये जो करली फीदर्स है, करली फीदर से हमें पता चल रहा है कि ये मेल है, मेल डक है, और बॉडी स्ट्रक्चर से भी हमें पता चल जाता है। लेकिन ये जो अगर करली फीदर है इसका मतलब हंड्रेड परसेंट वो मेल है। उसके बाद फीमेल देखो, फीमेल में सारा सब कुछ ठीक है, लेकिन ये जो फीदर्स है ये स्ट्रेट है, यहाँ पे एब्सेंट हमें दिख रही है करली फीदर, इसका मतलब ये फीमेल है, फीमेल डक। ये चूजा होता है, चूजा मुर्गी का चूजा और डक का चूजा हमें डे वर्ल्ड में बीक बिल देखते हैं, अगर बिल प्रेजेंट है तो डक हो गया, अगर बीक प्रेजेंट है तो चूजा हो गया। हमें कभी कभी कंफ्यूजन होता है टर्की के चूजे में और मुर्गी के चूजे में, तो उस टाइम हमें वो जो स्नूड है, स्नूड देखना होता है। अब मैं मुर्गे पे आता है एक मिनट। तो ये जो चूजा है, चूजे में मेल और फीमेल कैसे पहचानते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें जो चूजा होता है, अब हमें पता है जो कॉपुलेटरी ऑर्गन जो होता है वो चिकन में, वो होता है पेपिली। तो पेपिली जो होता है वो रूडिमेंट्री, और पेपिली किसको बोलते हैं, तो rudimentary copulatory organ of chicken is called papillae. तो इसमें चिकन में ट्रू सेक्स तो होता नहीं, जस्ट दोनों जो क्लोइका होता है एक दूसरे के ऊपर आते हैं और वो सीमेन क्लोइका में इधर से उधर जाता है। तो चूजे में अगर एक दिन के चूजे में अगर से देखना है कि मेल है या फीमेल है, तो दो तीन मेथड्स होती है। तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट मेथड्स है वो है वेंट सेक्सिंग, जो ज्यादातर यूज होती है। वेंट सेक्सिंग में क्या करते हैं, तो जो क्लोइका होता है उसको हम ओपन करके देखते हैं डे ओल्ड का, अगर वहां पे पेपिली स्ट्रक्चर है, पेपिली है, जस्ट एक पॉइंट स्ट्रक्चर होता है, अगर वो पेपिली प्रेजेंट होता है तो वो मेल होता है, अगर नहीं है पेपिली वहां प्रेजेंट तो वो फीमेल। लेकिन इस इतना आसान भी नहीं होता, उसके लिए बहुत बार प्रैक्टिस चाहिए होता है, क्योंकि हमारे जस्ट क्लोइका जस्ट खुलना चाहिए, वो पेपिली स्ट्रक्चर बाहर आना चाहिए, तो उसके लिए बहुत सारी प्रैक्टिस चाहिए। दूसरी मेथड है फिर प्रोक्टोस्कोप मेथड, वो जस्ट प्रोक्टोस्कोप इंस्ट्रूमेंट होता है उससे भी करते हैं। तो मैंने अब तक नहीं देखा प्रोक्टोस्कोप, लेकिन होता है प्रोक्टोस्कोप। देन उसके बाद है ऑटो सेक्सिंग। ऑटो सेक्सिंग में क्या होता है, एक स्पेसिफिक मेल जो स्पेसिफिक ब्रीड का मेल यूज करते हैं और स्पेसिफिक ब्रीड की फीमेल यूज करते हैं। जब दोनों को हम क्रॉस करते हैं तो मेल जो चूजे होते हैं अलग कलर के दिखते हैं और फीमेल चूजे अलग कलर के दिखते हैं, उसको ऑटो सेक्सिंग बोलते हैं। और और एक मेथड है जो सेक्सिंग की, जो उसके बहुत ज़्यादा एक्सपर्टाइज चाहिए, वो है फीदर की ग्रोथ देख के। अगर फीदर जो मेल होता है उसमें ज़्यादा फीदर की ग्रोथ हो जाती है, जो डे ओल्ड चूजे डे ओल्ड चूजे में जब फीदर देखते हैं तो उसमें फायर ग्रोथ दिखती है फीदर की, और फीमेल में वो कुछ जो फीदर होती है वो ज़्यादा डेवलप नहीं होते, उससे भी मेल फीमेल पता चल जाता है। तो ये बहुत सारी बड़ा होके तो हमें बता ही दिया कि कैसे सेक्सिंग करते हैं, तो चूजे में इस तरह सेक्सिंग करते हैं डे ओल्ड में। और सेक्सिंग करनी आनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर ये। उसके बाद हम देखते हैं टर्की। टर्की में देखिए ये जो है, ये आंखों के बीच में एक प्रो ऐसे आया है, स्ट्रक्चर पैदा हुआ है, ये जस्ट शूटिंग जैसे जो ये होती है अपनी प्रोट्यूबरेंस जैसे है, पूरा लंबा निकलता है, उसको बोलते हैं स्नूड। और ये देखिए इसका जो बैटल है, ये जो नेक रीजन में जो है ये करंकल है, ये पूरा रेड रेड कलर पूरी नेक उसकी कर लिया, वो करंकल होता है और ये वैटल होता है। और यहाँ पे एक बियर्ड जैसे ब्रिस्ट होती है जो चेस्ट पे कभी कभी जो मेल होता है वहां पे एक फीदर ऐसे बाल निकल आते हैं, उसको बियर्ड भी बोलते हैं। तो ये टर्की में प्रेजेंट होता है। तो देखिए ये इस तरह हमें टर्की पता चल जाती है। ये एक तो हो गया स्नूड, दूसरा हो गया वैटल और करंकल। स्नूड और करंकल से पता चल जाता है कि ये टर्की है। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो मैंने बाल निकलते हैं चेस्ट से वो बताया था, ये बियर्ड है इसकी टर्की की, तो इससे हमें पता चल जाता है मेल, मेल में ज्यादा होता है। ये फीमेल टर्की है, इसमें फिर फीमेल में क्या होगा, जो करंकल और जो करंकल होता है वो कम होता है और स्नूड भी छोटा सा होगा, और मेल में स्नूड बहुत बड़ा होता है। देखिए यहाँ पे ये स्नूड निकला है, लेकिन होता ये मेल और फीमेल दोनों में है, लेकिन एक है कि फीमेल में ज्यादा ग्रोथ नहीं होती है उसकी, और फीमेल में ग्रोथ नहीं होती और मेल में ग्रोथ होती है अच्छी खासी। फिर ये चूजा है, ये देखिए जो चूजा है यहाँ पे उसके आंख बीक के जस्ट ऊपर एक प्रोट्यूबरेंस दिख रहा है, उसको बोलेंगे हम स्नूड। तो ये अगर स्नूड प्रेजेंट है, क्योंकि चूजा जो होता है टर्की का और मुर्गे का वो एक जैसे ही दिखते हैं, उसमें कोई हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते लेकिन एक दिन के में, लेकिन बस वो अगर स्नूड है तो वो है टर्की, उसको पोल्ट भी बोलते हैं, young one of turkey is called poult. उसके बाद गिनी फॉल, गिनी फॉल का जो मेन स्ट्रक्चर होता है ये है, ये कैसे पता चल जाता है ये गिनी फॉल है, तो यहाँ के सर के ऊपर एक हॉर्नी स्ट्रक्चर होता है, उसको बोलते हैं हेलमेट। अगर हेलमेट है तो वो हंड्रेड परसेंट गिनी फॉल है।
बाकी तो हमें पता ही है बैटल्स होती है, बीक होती है, आईज होती है। उसके बाद ये देखिए कितना बड़ा हॉर्न स्ट्रक्चर यहाँ पे सर के ऊपर दिख रहा है। अगर ये स्ट्रक्चर अगर है तो वो हो गया गिनी फॉल। ये बहुत ही देखने में बहुत ही खूबसूरत होता है, लेकिन ये सीजनल ब्रीडर्स हैं, ये कुछ स्पेसिफिक महीने में, जैसे जनरली फरवरी से लेके अक्टूबर नवंबर तक ये अंडा देता है। दो तीन महीने, दो तीन महीने नहीं देगा, इसका ब्रीडिंग सीजन होता है। और अंडा भी ये कम दे, कम देती है, लेकिन ये सीजन स्पेसिफिक होना होने के कारण अंडा कम हो जाता है इसका। वैसे तो रोज अंडा देती है, हम हमने भी रखी है यह गिनी फॉल हमारे कॉलेज में, तो बहुत ही अच्छा है। इसका अंडा भी 45 ग्राम का होता है, छोटा, थोड़ा छोटा सा ही होता है। Then ये देखो, इसमें मेल और फीमेल पहचानना थोड़ा डिफिकल्ट है। देखो यहाँ पे मेल और फीमेल कोई अलग कैरेक्टर नहीं, एक जैसे दिखते हैं, लेकिन जो वेटल्स वगैरह होता है इसमें फीमेल में थोड़ा कम होता है। और अगर एक ही एज ग्रुप के हैं मेल फीमेल हमने रखे तो वहां पे हमें पता चल जाएगा कि उसका ग्रोथ कंपेरेटिवली कम है। लेकिन समझो एक ही गिनी फॉल रखी है तो अब उस टाइम थोड़ा डिफिकल्ट होता है मेल और फीमेल पहचानना इसमें, इस केस में, अडल्ट स्टेज में। लेकिन अगर एक ही एज ग्रुप के है, एक एक ग्रुप में आ गए तो उसमें मेल फीमेल में जो ये स्ट्रक्चर होता है वेटल्स वगैरह, ये थोड़ा फीमेल में कम ग्रोथ होगी, उससे पता चल जाता है फीमेल है। उसके बाद ये किट हो गया, ये young one of guinea fowl is kit. ये देखिए, ये भी चूज, इसका थोड़ा, ये भी अपने चूजा जो होता है अपना क्वेल का, जापानीज क्वेल का वैसे दिखता है, लेकिन थोड़ा बड़ा होगा। और जो क्वेल का जो चूजा होता है ये जस्ट सेवन ग्राम का होता है, ये ये चूजा होगा कम से कम पच्चीस ग्राम का, ट्वेंटी फाइव ग्राम का होगा। उसके बाद गूज, और जो गूज होता है, गूज में भी मेल फीमेल पहचानना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि एक जैसे ही दिखते वो, लेकिन जो बॉडी साइज है उससे हम पहचान सकते हैं कि ये मेल और फीमेल है। ये ईमू है, और ईमू में जो खास मेन क्वेश्चन आता है वो आता है कि ईमू के जो पैर होते हैं वो कितने टोज होते हैं। तो ईमू के जो लेग्स होते हैं उसमें थ्री टोज होते हैं, पर एक लेग में थ्री टोज। ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होता है कि एक पैर में कितने टोज होते हैं, इससे पता चल जाता है हमें ये ईमू है। उसके बाद ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच तो इसमें जो लेग लंबी होगी ऑस्ट्रिच की, ये मेन कैरेक्टर है इसमें। और ये चूजा है, और जो ऑस्ट्रिच का जो लेग होता है, एक लेग, उसमें सिर्फ टू टोज होते हैं, ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। टू टोज अगर है तो इसका मतलब वो ऑस्ट्रिच है।
तो उसके बाद ऐसे वर्ल्ड वेटनरी डे कब मनाता है, जो दो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है जो छूट गए थे। तो वर्ल्ड वेटनरी डे जो होता है वो लास्ट सैटरडे ऑफ अप्रैल मनाते हैं एवरी ईयर। तो ये एग्जैक्ट डे नहीं बोल सकते हम कि ये, ये इस तारीख है जैसे अप्रैल की कौन सा, कौन सी डेट, ये वेरी हो सकती है क्योंकि लास्ट सैटरडे ऑफ अप्रैल, अब ये हर साल एक अलग डे आ सकता है। ये इंपॉर्टेंट है कि लास्ट सैटरडे अप्रैल, ये जो वेट, वर्ल्ड वेटनरी डे ये कॉमन है ऑब्जेक्टिव है कि ये कब, ये पूछते पूछते हैं, ये मैक्सिमम जितने मैंने कॉम्पिटेटिव एग्जाम दिए है उसमें सारे में ये क्वेश्चन आया हुआ है कि वर्ल्ड वेटनरी डे कब मनाते हैं, SRF हो, नेट हो, उसमें ये क्वेश्चन पूछते हैं। तो हमें पता होना चाहिए लास्ट सैटरडे ऑफ अप्रैल, फिर वो कोई भी हो डेज आ सकता है, डेट कोई भी आ सकती है, लेकिन वो सैटरडे होना चाहिए और लास्ट होना चाहिए। वैसे ही जब मैंने नेट पे पढ़ा तो मैं वर्ल्ड एग डे कब मनाते वो देख रहा था, तो अब मुझे पता चला कि वो, वो उसका भी ऐसे ही है, वो भी मनाते सेकंड फ्राइडे इन अक्टूबर। तो इसका भी कोई डेट नहीं होती है कि एग्जैक्ट इस डेट में हमने, अ, मनाना है, तो फ्राइडे, सेकंड फ्राइडे कोई भी हो उसमें मनाता है, ये मुझे मिला है नेट पे। तो मेन है ये दोनों ऑब्जेक्टिव आप याद कर लो, ये एग्जाम में जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसमें आ सकते हैं। Thank you.